पाप एक खुला दरवाजा करने के लिए दुश्मन भगवान पशु स्वीकार्य कसदियों के वश में राष्ट्रों के इस्राएल और यहूदा के कारण अपने पापों, हालांकि निर्माता का वादा किया है, बहाल करने के लिए दोनों देशों के क्योंकि वे पछतावा है। भगवान पशु स्वीकार्य कसदियों के वश में राष्ट्रों के इस्राएल और यहूदा के कारण अपने पापों, हालांकि निर्माता का वादा किया है, बहाल करने के लिए दोनों देशों के क्योंकि वे पछतावा है। भगवान ने कहा है वह बहाल होगा इस्राएल और यहूदा। लेकिन सजा कसदियों ले लिया है कि अपने लाभ के लिए है। भगवान ने कहा के माध्यम से यिर्मयाह में उन दिनों और उस समय यहोवा कहता है, इस्राएल के बच्चों में आ जाएगा, वे और यहूदा एक साथ के साथ नित्य रो वे आ जाएगा। और प्रभु की तलाश अपने परमेश्वर है। वे पूछना होगा जिस तरह से करने के लिए सिय्योन के साथ उनके चेहरे की ओर यह कह रही है, आ और हमें में शामिल होने के लिए खुद को यहोवा में एक सदा की वाचा की जाएगा नहीं भूल जाना। मेरे लोगों को खो दिया गया है भेड़। उनके चरवाहों हैं उन्हें भटक नेतृत्व, वे उन्हें दूर कर दिया पर के पहाड़ों। वे से चले गए हैं करने के लिए पहाड़ पहाड़ी, वे भूल गए हैं उनकी जगह आराम। सभी जो उन्हें मिला है उन्हें निगल, और उनके विरोधियों ने कहा, हम नाराज नहीं हैं, क्योंकि वे हैं विरुद्ध पाप किया है। भगवान की बस्ती न्याय, प्रभु, आशा है कि अपने पिता के कदम से बीच बाबुल के बाहर जाने के लिए भूमि के कसदियों। और हो सकता है कि तरह मेढ़े से पहले झुंड के लिए देखो, मैं बढ़ाने के लिए और कारण करने के लिए आने के खिलाफ बाबुल, एक विधानसभा के महान राष्ट्रों के उत्तर के देश से, और वे जाएगा सरणी खुद को उसके खिलाफ। वहां से वह हो जाएगा पर कब्जा कर लिया। उनके तीर करेगा हो सकता है कि तरह उनके एक विशेषज्ञ योद्धा कोई भी वापस आ जाएगा व्यर्थ है। यिर्मयाह पचास चार नौ डॉट भगवान है, भगवान के प्यार और दया है, वह माफ कर देंगे किसी भी पापी जो पश्चाताप से उसकी उसके पापों। दरअसल पाप के लिए दरवाजे खोलता है दुश्मन अंधेर करने के लिए भगवान के बच्चों, लेकिन एक बार वे व्यायाम पश्चाताप उन लोगों के दरवाजे के लिए किया जाएगा बंद है। भगवान को बहाल करेंगे अपने बच्चों को, जो बदले में उसे करने के लिए अच्छा शब्द है। वह शुद्ध होगा एक पापी के खून के साथ उनके पुत्र यीशु मसीह के साथ है। भगवान इनाम देंगे एक पश्चातापी पापी को उपहार के स्वर्ग में अनंत जीवन। इस बीच एक बेदर्द पापियों का अवसर याद किया गया है माफी और बहाली।
वह नहीं देख सकते हैं भगवान के अंत में अपने जीवन की यात्रा जो एक व्यक्ति को खारिज कर यीशु मसीह के मोक्ष है माना एक पापी के रूप में, और वह वह स्वर्ग में प्रवेश नहीं। केवल उन जो कबूल कर लिया है, अपने पापों की घोषणा की और यीशु मसीह के रूप में उनके प्रभु और उद्धारकर्ता को पूरा करेगा भगवान स्वर्ग में। इसलिए सभी लोगों को कर रहे हैं प्रोत्साहित करने के लिए से अपने पापों से पश्चाताप और कबूल यीशु मसीह के रूप में अपने प्रभु और उद्धारकर्ता इतना है कि वे बचाया जा सकता है। डॉट प्रार्थना, प्रिय भगवान, मैं मानता हूँ कि मैं एक पापी हूँ, मैंने पाप किया है, इससे पहले कि आप और मैं हूँ योग्य नहीं कहा जा करने के लिए अपने बच्चे को रोट बहरहाल आज मैं पश्चाताप से पापों मैं मानता हूँ उन्हें और मैं पश्चाताप से उन्हें, पर अब से मैं जाएगा देना आप मेरा पूरा जीवन है और मैं आपकी सेवा करेंगे दिन भर मेरे जीवन की लिखने के लिए कृपया मेरा नाम जीवन की पुस्तक में और मुझ पर भरोसा योग्य शासन करने के लिए आपके साथ स्वर्ग में के लिए के नाम पर अपने ही बेटे यीशु मसीह में मेरे अनुरोध। आमीन।